Good morning everybody. So let's start with the another thing. तो पिछली वीडियो में हमने देखा था कि भाई एजुकेशन कैसे सोसाइटी में इन्फ्लुएंस कर रही है, राइट? तो भाई सोसाइटी में हमें रहना है तो हमें कस्टम्स को फॉलो करना पड़ेगा ना। Social values, customs, traditions, education से रिफॉर्म्स आती हैं, कंट्रोल में रहता है व्यक्ति, अपनी मोराल्स नहीं भूलता है, हमें कौन सी एक्टिविटीज़ करनी है वो हमें पता चलता है, पॉलिटिकल राइट्स क्या हैं इंडिविजुअल के, इकोनॉमिकली कैसे हम इंडिपेंडेंट हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें प्रिजर्व क्या करना है, कौन सी कल्चर को, कौन से ट्रेडिशन को फॉलो करना है, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमें सोसाइटी देती है। कहते हैं कि सोशल इंटरेक्शन से हम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, ऑब्वियसली सीख सकते हैं, बट हमें चूज़ करना है यार वाइजली कि भाई क्या ट्रुथ है क्या रॉन्ग है, ठीक। हम अंधाधुंध सुपरस्टिशंस पे बिलीव नहीं कर सकते, हमें लॉजिक ढूंढना पड़ेगा कि भाई क्या इसके पीछे मीनिंग है, क्यों एक विमेन को सोसाइटी में निचले तबके से देखा जाता है, ये कस्टम नहीं है, इसमें रिफॉर्मेशन लाने की ज़रूरत है। रविंद्रनाथ टैगोर जी कहते हैं कि भाई क्यों ज़रूरत है एक बच्ची को पढ़ाने, you know बच्ची की शादी करने में as a eighteen years, right, वो भी बुद्धि उसकी खुली ही नहीं है तब भी उसकी शादी अठारह साल में करवा दी जाती है। तो रिफॉर्म्स यहाँ से आते हैं, जो एजुकेशनिस्ट होते हैं, जो जिन्होंने विजडम को प्राप्त किया होता है, वो उसकी वजह से क्या होता है कि एजुकेशन हमें बताती है कि हमें कैसे रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, कैसा बदलाव चाहिए हमें, चेंज, कंट्रोल किसमें चाहिए, you know criminal activities हो जाएंगी, कंट्रोल नहीं रहेगा। तो एजुकेशन समहाउ हमें ये बताती है कि हमें कैसे रहना है, कैसे you know हमारी कैसी फीलिंग्स होनी चाहिए। एज अ टीचर आपको क्या इम्पार्ट करना है, इन्फ्लुएंस करना है, सोसाइटी कैसे इन्फ्लुएंस कर रही। ओके, तो दूसरा ही इसका सब टॉपिक है भाई फैमिली, या होम भी कह सकते हैं, या you know घर। अब सोशलाइजेशन हम बहुत हद तक सोसाइटी से होते हैं और मेजरली हम सोशलाइज्ड होते हैं अपने घर से, ठीक है। सबसे पहला बच्चा क्या करता है कि भाई घर पे जन्म लेता है तो उसे बहुत सारी you know conditioning की जाती है। कंडीशनिंग इन द सेंस कि उसको बताया जाता है कि तुम लड़का हो, बिहेव लाइक दैट, तुम लड़की हो, बिहेव लाइक दैट। तो एजुकेशन का क्या रोल है इन द फैमिली, ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति एजुकेशनिस्ट है या एजुकेटर है, राइट, वो अगर वो घर पे है, वो कभी भी ऐसा इम्पार्ट नहीं कर सकता कि भाई आ, लड़की है उसको अलग शिक्षा दी जा रही है, लड़का है तो उसको अलग शिक्षा दी जा रही है, उसको वैल्यूज़ इनकलकेट डिफरेंटली किया जा रहा है, उसकी एजुकेशन डिफरेंट की जा रही है। तो इसको you know different different conditioning कर दी गई है। एज ए इंडिविजुअल हम दोनों की माइंड सेट एक जैसे हैं, शरीर एक जैसा है, भूख एक जैसी है, तो फिर हमारी जो you know needs है वो डिफरेंट कैसे हो सकती हैं? एक जैसी होनी चाहिए। तो एजुकेशनिस्ट हमें बताते हैं कि भाई हमें कैसे फैमिली में भी एजुकेशन एजुकेशन का क्या रोल है। तो यहाँ पे यहाँ पे बेसिक हम बात करेंगे कि भाई इन the family कैसे एजुकेशन एजुकेशन वो कर रही है। तो वही मैकलेवर कहते हैं कि भाई फैमिली एक ग्रुप होता है जिसमें Family एक ग्रुप होता है जिसमें sex relationship sufficiently precise and enduring to provide the procreation and the bringing of children. कहने का मतलब है कि एक फैमिली का ग्रुप है, ठीक है, जिसमें सेक्स रिलेशनशिप्स होती हैं कि बंदा और बंदी और उसके बच्चे, ये क्या है, एक खून का रिश्ता या कह लो कि भाई हेरिडिटरी है, जिसमें क्या हो रहा है कि भाई अपनी जो भी जो नीड्स हैं उसको पूरा किया जा रहा है और वही चीज़ बच्चों में भी लाई जा रही है, प्रोक्रिएट किया जा रहा है, procreate and bringing of children, कि बच्चे को रेज किया जा रहा है उसी फैमिली के अंदर। मोस्टली टाइम बच्चे का जब तक वो स्कूल में एंट्री नहीं करता, वो सिक्स ईयर का, वो घर पे बहुत सारी चीज़ें सीखता है और सिक्स ईयर्स के अंदर अंदर वो कितनी सारी चीज़ें डेवलप कर चुका होता है। अपना पर्सपेक्टिव छोटा छोटा लॉजिकली होता है, बट बहुत सारी चीज़ें वो सीख के होता है। लैंग्वेज हो गई, कैसे बोलना है, इमिटेशन कैसे करनी है, मम्मी कैसे करती है, तो वो सारी चीज़ें सोशलाइजेशन में आती हैं। तो भाई फैमिली एक यूनिट हो सकती है, छोटी सी यूनिट हो सकती है जिसमें एक बंदे की पर्सनैलिटी बनती है। मम्मी कहती है भाई ऐसे बिहेव करना है, वी शुड लाइक गर्ल, हाँ, ऐसे बैठो, ऐसे बोलो, ऐसे चलो, ऐसे कपड़े पहनो। तो ये क्या ये बताया जा रहा है कि भाई ऐसे ही करते हैं और ऐसा ही होगा। क्या आपने इसमें सोचा? एक बच्चा सोच सकता है कि भाई इसमें क्या चेंजेस हैं और क्या नहीं? नहीं सोच सकता। उसको जैसा बताया जाएगा वो वैसा ही बिहेव करेगा। एनिमल है वो, अभी ही वो पैदा हुआ है। तो कहने का मतलब है कि जो Family है वही पर्सनालिटी बनाती है, और अच्छी पर्सनालिटी अगर बनानी है तो एक एजुकेशन की ज़रूरत होती है। How you behave, कैसे बिहेव करोगे, कितना बिहेव करना है, एंगर कैसे दिखाना है, कैसे चुप रहना है, कैसे बोलना है, ये सारा चीज़ हमें ये एक you know conditioning की जाती है कि भाई चुप रहो, बाहर के लोग आए हैं, चुप रहो, अच्छा ऐसे नहीं बोलो, नीचे झुक के रहो, कोई आए तो उसको बोलते हैं, चाहे वो कितना भी गलत क्यों ना बोल रहा हो। तो ये सब चीज़ें फैमिली की लाइफ के ऊपर डिपेंड होती है। अगर फैमिली जैसी हो वैसा ही बच्चा बनता चला जाता है। साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि भाई जो चाइल्ड है वो बहुत सारी चीज़ें अपनी फैमिली लाइफ से सीख लेता है। फैमिली एक ग्रुप होता है जिसमें मैरिज होती है, भाई मैरिज करके कोई लड़का और लड़की की शादी होती है, फिर उसी से उनके बच्चे होते हैं। Blood adoption constituting a single household.
Interacting and inter communicating with each other. भाई अब क्या होता है कि भाई ब्लड बन गया हमारा, बच्चे पैदा हो गए और बच्चे पैदा होने के बाद हमने क्या किया, एक ही घर में रहना शुरू किया और वहीं पे देख रहा है बच्चा माँ बाप की लड़ाइयाँ, माँ बाप के ताने बाने, कम्युनिकेशन, वो क्या काम करते हैं, उनका काम किस ओहदे का है, फिर उनकी वही कंडीशनिंग बच्चे में चली जाती है कि मम्मी मम्मी ऐसे करती है, मेरी मम्मी तो घर पे बैठे रहती है, मेरी मम्मी तो लिपस्टिक लगाती है, तो मुझे भी वैसे करना है। तो कहने का मतलब है कि कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं पेरेंट्स का। कहते हैं कि जब बच्चे हो जाए ना तो पेरेंट्स को अगर चाहते हैं कि भाई हम जैसे थे जंगली थे, कोई बात नहीं, it's okay, पर पेरेंटिंग जब हम करेंगे तो हम सब कुछ त्याग देंगे, हम भी अपने आप के बिहेवियर में चेंजेस लाएँगे। तो कहने का मतलब है कि अगर पेरेंटिंग करना है तो एक बहुत बड़ा काम है। एज अ टीचर आपको parenting is another level job है। और uh, कहते हैं कि जैसे इंटरेक्ट करोगे आप, जैसी बातचीत करोगे, बड़ों से कैसे बोलोगे, छोटों से कैसे बोलोगे, पापा मम्मी के साथ कैसे बोलते हैं, किस तरह से लहजे में बात करते हैं, वैसा ही लड़का सीखेगा। लड़का बाहर जाता है, लड़की घर पे रहती है, सफाई करती है। तो कहने का मतलब है कि ये सारी कंडीशनिंग जो है वो घर से ही सीख के जाता है। मैं आपको यहाँ पे नेगेटिविटी नहीं बता रही हूँ, पॉजिटिव भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। जो महात्मा गांधी जी थे वो बहुत एजुकेशनिस्ट थे, ठीक है ना, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी अपने पेरेंट्स से, तो आज वो इतने महान, इतने you know कह सकते हैं कि उन्होंने समाज को बदलने में इतनी हेल्प की, ठीक है ना। रानी लक्ष्मीबाई जी थी, कुछ चीज़ें होती हैं जो कि डिफरेंट होती हैं भाई, that doesn't matter कि आप चेंजेस एजुकेशन ही लाती है, doesn't matter the way your family member deal with you as life long effect on your personality. किस तरह से आपके पेरेंट्स आपके साथ लड़ते हैं, झगड़ते हैं, डांटते रहते हैं, आपसे आर्ग्यूमेंट करते रहते हैं, तो तो भी क्या होगा, आपकी फैमिली ही आपकी क्या बना रही है, पर्सनैलिटी बना रही है, राइट। किस तरह के एनवायरनमेंट में आप रहे हो, आप कैसे कंडीशनिंग आपको की गई है, आपकी माइंड में क्या फिट किया गया है, वो सारी ये you know ऐसे जैसे एक कैसेट होती है, खाली होती है, हम उसमें जो कुछ भरेंगे वो वही भरती चली जाएगी। अगर उसमें अगर वो जो भरी गई मूवी है वो गलत भी हो सकती है और अच्छी भी हो सकती है। मैटर करता है कि डालने वाला कौन है, ठीक है, डालने वाला कौन है। और अच्छी का मतलब क्या, अच्छी का मतलब क्या, जो उस व्यक्ति की you know विकास करे, उसका डेवलपमेंट करे, ऑप्टिमम लेवल की पर्सनालिटी उसकी डेवलप करे। तो इसके लिए पेरेंट्स को खुद तैयार होना होता है। Importance of family can not be denial. अच्छी फैमिली ही अच्छे सपूतों को जन्म देती है, भगत सिंह जैसे, बचपन से ही उसके मन में ऐसे देश के लिए विचार थे। तो कहने का मतलब है कि बहुत सारी ऐसी शकुंतला बाई हो गई कर्णम मल्लेश्वरी हो गई, स्मृति मंधाना हो गई, पी वी सिंधु हो गए, और भी बहुत सारी लड़कियाँ जैसे कि जो अच्छे ओहदे पे हैं, अवनी चतुर्वेदी हो गई। तो ऐसी स्पिरिट कहाँ से आती है? मन में ऐसी पर्सनालिटी कहाँ से आती है? सपोर्ट फैमिली ही वैसी होती है, वैसे ही विचारों वाली होती है, ओपन होती है, फ्री करती है, तो ही क्या होती है, बच्चे की पर्सनालिटी में डेवलपमेंट होती है। वैसे ही बच्चा ग्रो करता है। Child usually closer to the families and siblings, जैसे उसके आसपास के सिबलिंग्स होंगे वैसा ही बनता चला जाता है। ये तो अब ऐसा नहीं है, अब की दुनिया जो है वो काफ़ी ब्रॉड हो चुकी है, इंटरनेट की दुनिया है। अब पहले हम क्या करते थे, we are comparison with the only our siblings, कि हमारे सिबलिंग्स क्या कर रहे हैं, वो कैसे कपड़े पहनते हैं, वो कैसे बोलते हैं, हम वैसे ही बन जाते थे। अब जो कंपटीशन है वो हमारा हायर लेवल के साथ है, मतलब कि हम इंटरनेट पे हर व्यक्ति को देख सकते हैं जो हर एक बड़ा काम कर रहा है, हर एक you know comparison another level का है। बट फोकस ये रहना चाहिए कि हम उसमें से क्या अपना निकाल सकते हैं, हम इंडिविजुअली, हम उसमें हमारी क्या क्षमता है उसके अनुसार, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि we compare with others, our children grow up with good friends, spouse and the kids, colleagues share the life with us. कहने का मतलब है कि अच्छा संग, ठीक है, गुड फ्रेंड्स होंगे, अच्छा पति जो आपके you know supportive, freedom जो अच्छे के लिए काम कर रहा है, that is spouse. और जैसे आपके फ्रेंड्स होंगे वो आप वैसे बनते चले जाओगे, आपकी पर्सनालिटी वैसे डेवलप होगी। स्पाउस आपके जो you know घर वाले हैं, आपके बच्चे भी आपसे सीखेंगे, आप कलीग्स के, के साथ कैसे बात कर रहे हैं, सारे समाज के पार्ट हैं, ठीक है। Although time brings this change, but the importance of family remain there, ठीक है। बहुत सारे चेंजेस देखने को मिला है, बट फैमिली का जो काम है ना वो डिफरेंट ही रहता है। अगर अच्छी फैमिली है तो डेफिनेटली वो अच्छा वर्क करती है, अगर कुछ कुरीतियाँ उसमें हैं तो वो एजुकेशन से ही इम्प्रूव होंगी definitely. Importance the child who have sound family backgrounds, who belongs to be family with the strong family ties, almost ha- always happier. Thus, one cannot deny the importance of family life. जो भी आज आपको देखेंगे कि ऊंचे ओहदे पर हैं, ठीक है, हाई लेवल पे हैं, उनकी फैमिली ही उनको सपोर्टिव करेगी तो वो जाके ऊंचे ओहदे पे बैठी हुई हैं, ठीक है। एक लड़की खुद अकेले ऐसा स्पिरिट नहीं लाती और आ, शायद ऐसा ना फोकस किया गया कि लानी चाहिए, ठीक है। और जो ला रही हैं वो उनकी फैमिली ही उनको धक्का दे रही है तो वो ला रही हैं, ठीक है। तो कभी भी उनको सपोर्ट नहीं किया गया।
कहने का मतलब है कि टाइम के साथ वो चेंजेस ला रही हैं अपने में। और अगर हम बात करें, मैं सिर्फ यहाँ पे बायस हो रही हूँ अगर लड़की के लिए, तो लड़का हमेशा ही बेनिफिटेड रहा है। ऐसा नहीं है कि उसे कोई बेनिफिट नहीं मिला होगा। डेफिनेटली उसको education लेने के लिए, बाहर जाने के लिए कोई प्रेशर नहीं दिया गया होगा, पर एज अ गर्ल आपको प्रेशर दिया जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आज भी कहीं चीज़ें संभव नहीं हो पाई हैं, बट हाँ कि Family ही है आपको बना सकती है, आपको बर्बाद भी कर सकती है, दोनों उन पे ही निर्भर करता है। अब इसमें से आपको कैसे निकलना है, आपको इंडिपेंडेंट कैसे होना है, और ये आप खुद जानो। अब बहुत सारी प्रकार की Family हो सकती है। Extended family, we are living in that, जिसमें adults, children, more than generation, two generation closely combined. Family in the system extended vertically and the other more three generations, like दादा दादी, मम्मा पापा, हम और हमारे बच्चे, और ये सारी चीज़ें मिल मिला के हमारी जॉइंट Family बना देती है। चाचा चाची, दादा दादी, नाना नानी। कहने का मतलब है कि ये जो एक्सटेंडेड Family है जिसमें थ्री जनरेशन्स रह रही हैं, इसमें आपका उद्धार भी हो सकता है और बर्बाद भी आप हो सकते हो, दोनों चीज़ें हो सकती हैं, बीच के आप रहोगे नहीं इसमें, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि इसमें अगर अपग्रेडेड Family ही हो तो डेफिनेटली आप कुछ कर पाओगे, नहीं तो न्यूक्लियर Family होती है भाई जिसमें सिर्फ चार लोग रहें, जिसमें मम्मी पापा हैं, बच्चे हैं दो, ठीक है। और इसी अथॉरिटी, अब क्या Family का रोल होता है भाई, ये तो हमें पता होना चाहिए। तब से मैं यही बता रही हूँ कि अगर अच्छी Family होगी तो अच्छा वैल्यूज़ क्रिएट होगी, अच्छी पर्सनालिटी बनेगी, अच्छी ओवरऑल वो डेवलप हो जाएगा, मॉरली साउंड होगा, समाज में रिफॉर्म ला पाएगा। Family का काफ़ी रोल है यहाँ पे। तो सबसे पहले तो कोऑपरेशन, कोऑपरेशन मतलब कि बच्चे की education के साथ कोऑपरेट करना, कि सबसे पहला जैसे रोटी खाना मकान जो भी है वो एक बेसिक नीड है, तो वैसे ही एक education, शिक्षा एक उसका बेसिक नीड दी जानी चाहिए Family के द्वारा। Family सोचती है क्या करना है पढ़ के, हाँ, दुकान ही तो करनी है। तो कहने का मतलब है कि जितना हम बच्चे के education पे पैसा लगाते हैं, बच्चा उतना ही निखर के आता है, निखर के the sense कि उसको शार्प करता है अपनी बुद्धि को, अपनी माइंड को, और कोशिश करता है कि मेरी वजह से किसी का हेल्प हो, मेरी वजह से किसी कोई मंद बुद्धि को you know अपनी चक्षु खोले हो। तो कोऑपरेशन education में रहता है सबसे पहले Family का। प्रॉपर फिजिकल डेवलपमेंट, अब पोषण देना भी उनका ही कर्तव्य होता है जब तक वो इंडिपेंडेंट नहीं हो जाता, जब तक वो अठारह साल का नहीं हो जाता। तो पेरेंट्स का ही एक कर्तव्य होता है कि उसे बुद्धि दे। बुद्धि इन the sense कि भाई कि तुम्हें गेम्स एंड स्पोर्ट्स करवाए या तुम्हारा you know focus कराए कि पूरा चंक ऑफ़ लाइफ एक पार्ट आपका रहे कि भाई आप गेम्स ही खेलो और कुछ ऐसे स्पोर्ट्स सिखाए, कुछ एक्टिविटीज़ करवाए जिससे कि उसका संज्ञान दिमाग बढ़े। मोरल डेवलपमेंट मोरल मतलब कि कि भाई समाज में नैतिकता, कि नैतिक कैसे रहना है, ठीक है? नैतिकता मतलब कि उसको अगर वो नैतिक रहेगा ना तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ गड़बड़ करेगा। तो नैतिक भी नहीं, कुछ गड़बड़ करके फिर नैतिकता सीखता है बच्चा। मतलब जो चीज़ें उनको मना की जाएँगी ना, वो डेफिनेटली वो करेंगे। कभी ना कभी वो छुपे रुस्तम कुछ ना कुछ उल्टा सीधा करेंगे। इन द सेंस कि उनको अवेयर कर दे, बाकी करना ना करना उनके हैंड में है राइट तो मोरल डेवलपमेंट प्रॉपर कहाँ से होती है? Family के माध्यम से। Blossom blossom the interest of children तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि सिर्फ़ आपको स्कूल में डाल देना, स्कूल से पढ़ के घर खाना और सो जाना डजेंट मैटर एक Family आपको बताएगी कि भाई आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट लेना है। आपके अंदर कंडीशनिंग अगर एक चीज़ की हो गई ना तो आप में, आपका इंटरेस्ट उसके लिए ही डेवलप हो जाएगा। तो यहाँ पे Family का ये रोल है कि भाई उसको डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स बताए समाज के कि भाई ये भी तुम कर सकते हो, ये भी चीज़ है, ये भी चीज़ कर सकते हो। तो मतलब बच्चे का इंटरेस्ट हर चीज़ में होना चाहिए, समझने में होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग में होना चाहिए, नॉलेज लेने में होना चाहिए। Opportunity to participate in the household responsibility कि भाई पेरेंट्स क्या बता देते हैं कि लड़के तुझे तो स्कूटी ही दौड़ानी है घर के बाहर, बाहर का काम तुम संभालोगे, घर का काम लड़कियाँ संभालेंगी। तो कहने का मतलब है कि दोनों को इक्वली अगर ट्रीट किया जाए किचन में अलॉन्ग विद the बाहर, तो कुछ हद तक इम्प्रूवमेंट हो सकती है। Development of intellect, free expression, child desires, urges and stuff. तो गाइज़ आपको ये समझ में आया होगा कि भाई Family का क्या काम है, रिलीजियस education देना, फ्री एक्सप्रेशन देना, कि बच्चा अपनी डिज़ायर, अपनी you know urges को अच्छे से बता पाए, अपने दिमाग का संज्ञान का इम्प्रूव कर पाए। Education का क्या इन्फ्लुएंस रहेगा Family पे, तो क्या होगा, education हमें बताएगा कि भाई होम को मैनेज कर, कैसे करना है, घर के काम, वर्थ क्या होती है, ठीक है, education एलीट क्या होती है, discharge productive duties towards home, family planning क्या होती है, Efficient member of family, social efficiency, adjustability in the family, कैसे एडजस्ट करना, कोऑर्डिनेट education of parents क्यों ज़रूरी है, to maintain the better homes, cultivation higher values, propagate cooperation within outside the home, create liberal and wider attitudes, increasing productivity of families, optimizing economic efficiency. तो ये छोटी मोटी ऐसी सस्ती चीज़ें हैं जो कि घर पे आप कर सकते हैं due to the help of education. Education हमें बताती है कि हमें एडजस्ट कैसे करना है। अगर कोई क्रोधित व्यक्ति घर पे रह रहा, परशुराम जैसे लोग रहते हैं, तो हमें उनकी इन चीज़ों पे नकारते हुए क्लेश और नहीं बढ़ाना है, हमें इग्नोर कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उसको समझा सकते हैं। एजुकेशन हमें यही तो शिक्षा देती है। पेरेंट्स को एजुकेट करना है। पेरेंट्स जितने एजुकेटेड होंगे उतने बच्चे इंटेलिजेंट और उतने ही समाज के लिए कार्यरत होंगे। To maintain the better homes, कैसे हमें अपने घर के मैनेजमेंट को करना है, कितना खर्चा होना चाहिए, किस चीज़ में खर्चा होना चाहिए, किस चीज़ में you know expansion expenditure होना चाहिए। कल्टीवेशन हायर वैल्यूज़, जो हमारे वेदांत हमें कहते हैं कि भाई हमें आत्मा के बारे में या स्पिरिचुअल नॉलेज जो देते हैं वो भी हमें एजुकेशन ही बताती है। कैसे किसी निस्सहाय को सहयोग करना, किसी you know पशु जैसे लोग जैसे होते हैं, हम तो इंसान हैं, हमारे अंदर कॉन्शियसनेस है, बट पशु के अंदर कॉन्शियसनेस कॉन्शियसनेस जैसी चीज़ कोई नहीं होती, तो उनके लिए कैसे कृतज्ञ रहना, उनके लिए हमेशा सेवा भाव होना चाहिए, कैसे ज़रूरतमंदों के लिए काम आना चाहिए। और ये सब वैल्यूज़ जो होती हैं वो हमें education से ही मिलता है। जितना हम पढ़ते हैं, जितनी हम रीडिंग करते हैं, किसी के बारे में सर्च करते हैं, समझते हैं, किसी पहलुओं को समझते हैं, तो हमें बहुत सारी चीज़ें समझ में आती हैं। हमें अपना एटीट्यूड you know same नहीं रखना है। ये हमारी मम्मी ऐसे मानती थी तो हमें भी ऐसा मानना है। और ऐसा मतलब नहीं है कि हमें कॉन्फ्लिक्ट भी करने लग जाएँगे। एजुकेशन हमें सिखाती है कि भाई हमें दोनों में बैलेंस कैसे करना है, उनकी भी बात मान जाए, हमारी भी ना छूटे, और दोनों में कैसे एडजस्टेबिलिटी आती है या improvement in the living styles, कैसे हम अपनी बात को रख सकते हैं पेरेंट्स के सामने, पेरेंट्स हमारी बात सुन सकते हैं, हम ऐसा क्या करें। तो कम्युनिकेशन, इंटरेक्शन के माध्यम से डिबेट्स, आर्ग्यूमेंट्स और हेल्दी इन्वायरमेंट क्रिएट करके हम कोई भी चीज़ को समझ सकते हैं, समाज के पहलुओं को जान सकते हैं। हर चीज़ समाज में गलत नहीं है, है ना, हर चीज़ अच्छी भी नहीं है। तो इसको रिफॉर्म करने में बहुत सदियाँ लग जाती हैं। तो उसको रिफॉर्म करने के लिए हम अवेयरनेस तो होनी चाहिए ना। एजुकेशन हमें अवेयरनेस देती है कि भाई हमें ऐसा नहीं करना चाहिए।
अब मैं यहाँ पे बोल रही हूँ, मेरे घर, मेरे खुद के घर में अगर लड़ाई झगड़े होते होंगे तो मैं कहाँ तक ये उचित बात कर रही हूँ। तो चेंज जो है वो इंडिविजुअल से ही आएगा। तो ऑप्टिमाइजिंग इकोनॉमिक एफिशिएंसी, भाई पैसा फजूल नहीं है, ठीक है, अच्छे लोगों को दे सकते हो, अच्छी चीज़ों पे लगा सकते हो। सोसाइटी एंड एजुकेशन, समाज और शिक्षा कैसे आपस में लिंक्ड हैं। तो वही शिक्षा जो है वो समाज को बना रही है, उसको कैसे जीना है, कैसे इकोनॉमिक्स वेल्थ, कैसे जीडीपी कैसे ग्रो करनी है, समाज की प्रॉस्पेरिटी कैसे बनानी है, political stability, development of any modern society, कैसे मॉडर्न सोसाइटी को और डेवलप करना है, डेवलप कैसे रीजन को डेवलप करना है। इमाइल दुर्खाइम कहते हैं कि भाई एजुकेशन सिस्टम जो है वो हमारी सोसाइटी में प्रिजर्व करता है कल्चर, क्या वो तो भाई ट्रांसमिशन ऑफ कल्चर, ये तो हमने पहले ही पढ़ लिया कि भाई कल्चर को ट्रांसमिट करने वाला एक ही उपाय है, एजुकेशन है। अगर हम, हमें सही नॉलेज होगा कल्चर की तो हम इम्पार्ट कर सकते हैं। अगर हमें कुछ पता ही नहीं है, देखा दिखाया विश्वास कर लिया और उसको फॉलो करते चले गए, तो कैसे बिल्ड होगा समाज? नहीं होगा। तो कल्चर भी सही चाहे लोगों के प्रति। इनइक्वालिटीज़, डिस्पैरिटीज़ जिसको नहीं मिली है, इक्वालिटी इक्विटी नहीं दी गई है, जैसे कि वीमेन हो गई और दलित्स और ये छोटी जात सेक्शन के लोग जो होते हैं, उनको अगर सुविधाएँ नहीं मिली हैं समय के साथ तो उनको अपग्रेड करना है, रिड्यूस करना है इनकी इनइक्वालिटीज़ को। हर एक जो छोटा समाज है उसको अपग्रेड करेंगे तो ही समाज का डेवलपमेंट होगी। तो नॉलेज कहता है कि भाई एक पावर वेपन है इनकी डिस्पैरिटीज़ को दूर करने के लिए, ह्यूमैनिटी दिखाने के लिए। ह्यूमैनिटी क्या होती है? मानवता। इन लोगों के लिए वर्क करना है ना, और एजुकेशन ही एक ऐसा ज़रिया हो सकता है। सोशल मोबिलिटी जैसे कि सोशल चेंज, स्ट्रैटिफिकेशन है, सोशल मोबिलिटी हो रही है, लोग यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ एजुकेशन के लिए और अपनी you know earning livelihood के लिए मोबिलाइज्ड हो रहे हैं। समाज में परिवर्तन तभी आएगा जब छोटे तबके को ही स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। तो हमें मोबिलाइज होने की ज़रूरत नहीं है। मोबिलिटी क्या? मोबिलिटी इन you know विचार, इन थिंकिंग, then reforms happen. तो डेवलपमेंट ऑफ न्यू नॉलेज कि भाई ने, तो डेवलपमेंट ऑफ न्यू नॉलेज का मतलब होता है कि भाई एजुकेशन में बहुत सारे चेंजेस हम देखते हैं कि भाई पहले हम you know fire के साथ मेटल्स थे, फायर व्हील, ये सब बने, एंशिएंट डेवलपमेंट हुई और कई हद तक हम इम्प्रूव भी हुए डेवलपमेंट के साथ। अब अब के समय में न्यू नॉलेज जैसे कि टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन आ रहा है, कितने मतलब इंटरनेट हर घर में, हर घर में फ़ोन है, तो क्या इसका सही इस्तेमाल मल्टीमीडिया का कहाँ कहाँ प्रयोग, किन शोधों में प्रयोग, रिसर्चेस में प्रयोग, कम्युनिकेशन में। तो कहने का मतलब है कि डेवलपमेंट ऑफ न्यू नॉलेज, पहले तो था, बहुत सारा नॉलेज था, डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। एग्जिस्टिंग नॉलेज के साथ न्यू नॉलेज को ऐड करना ही क्या है, डेवलपमेंट ऑफ न्यू नॉलेज है। और क्या होता है कि जब हमें ज़रूरत पड़ती है हम क्या करते चले जाते हैं, उसमें इन्वेंशन करना शुरू करते हैं। तो इसी से क्या होगी, ड्रास्टिक चेंजेस होते हैं। और आज की जो मॉडर्न सोसाइटी आप देख रहे हैं कितनी टेक्नोलॉजिकली साउंड है। तो कहने का मतलब है कि जो कंटेम्प्रेरी चेंजेस न्यू नॉलेज है उसको भी एक्वायर करते चले जाना है। ये भी क्या है। तो वही इंडिविजुअल डेवलपमेंट क्या होती है, education इंडिविजुअली के सक्सेस को इम्प्रूव करता है। education प्रोवाइड करता है teaching skills that prepare physically, mentally, socially, world work, ठीक है। Higher education helps maintaining the health society. अब भाई इंडिविजुअल डेवलपमेंट क्या होती है कि इंडिविजुअल की खुद की पर्सनालिटी डेवलप हो रही है education के माध्यम से। हेल्थ केयर पहले क्या थे, बिल्कुल थे ही नहीं, पंखे थे ही नहीं, और तब भी हम जी रहे थे और आज भी हम जी रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि इंडिविजुअली कितना डेवलप हो रहा है, आज कितनी टेक्नोलॉजी इंक्रीज़ हो गई है। इंडिविजुअल सिर्फ अब कोई भी education लेनी है वो सिर्फ फॉर्मल में नहीं है, वो इनफॉर्मल में भी है। पहले तो education ऐसे ही पत्तों में हो जाती थी, पत्तों पे गुरु ने बोला, शिष्य ने सुना और हो गई, संस्कृत शिक्षा ले ली। बट अब जो है करिकुलम में ऐसी चीज़ें ऐड हो रही हैं जो कि इंडिविजुअल को you know educate कर रही हैं, बच्चे को you know time space, अपने बुद्धि का फुल ऑप्टिमम डेवलपमेंट करने में हेल्प कर रही है। ओल्डेस्ट फॉर्म जो है वो अब एग्जिस्ट कर रहा है, बट जो फॉर्मल एजेंसी ऑफ education है जिसमें स्कूल है, उसमें हमें education मिल रही है इन सब चीज़ों के बारे में कि स्पिरिचुअल नॉलेज होना चाहिए, फिजिकल नॉलेज होना चाहिए, डेवलपमेंट होनी चाहिए हर प्रकार। तो भाई जो नॉन फॉर्मल जो education है, नॉन फॉर्मल इनफॉर्मल education जो होती है कि भाई आपके लर्नर और टीचर के बीच में होती है। इनफॉर्मल हो गया कि भाई कोई भी चीज़ हम सीख रहे हैं, ठीक है, वो वैल्यू सिस्टम से है, इनफॉर्मली हमें सिखाई जा रही है। No direct concern with the degree और diplomas supplements, both formal and informal, non formal education. All these form of education not involves involve uniformly in the different parts of the world. Percentages of the population with schooling varied greatly among less developed countries and less than 10% over the 65, while more developed countries had less variation ranging from the less to। तो कहने का मतलब है कि बस ये हरकत कर दी इसने, मैं बर्बाद हो गई, ख़त्म, टाटा बाय बाय।